दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप pandit ugam Pandey college Motihari से ग्रेजुएशन का कोर्स कंप्लीट किए हैं तो ग्रेजुएशन का कोर्स करने के बाद जो है ना यूनिवर्सिटी के द्वारा थर्ड पार्ट का मार्कशीट और प्रोविजनल सर्टिफिकेट दिया जाता है। लेकिन कहीं आगे एडमिशन लेने के लिए आपको जो है ना कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट का जरूरत लगता है। तो कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट लेने के लिए आपको जो है ना ऑनलाइन पेमेंट करना होगा। उसके बाद जो है ना pandit ugam Pandey college Motihari में जाके उसका हार्ड कॉपी जमा कराना होगा, तभी आपको कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट दिया जाता है ग्रेजुएशन का कोर्स कंप्लीट करने के बाद। तो इस वीडियो में हम पूरा डिटेल्स पे चर्चा करेंगे कि कैसे आप pandit ugam Pandey college से अपना CLC या Conduct Certificate ले सकते हैं। दोस्तों, CLC या Conduct Certificate लेने के लिए pandit ugam Pandey college के द्वारा जो नोटिफिकेशन जारी किया जाता है उस नोटिफिकेशन को आपको समझना होगा कि CLC या Conduct Certificate का नोटिफिकेशन क्या है। अगर हम नोटिफिकेशन की बात करें तो नोटिफिकेशन में ये बात बताया गया है कि pandit ugam Pandey महाविद्यालय मोतिहारी पूर्वी चंपारण बिहार, सूचना इस महाविद्यालय के छात्र छात्राओं को सूचित किया जाता है कि दिनांक 24/11/2022 से CLC CC यानी कि conduct certificate, transfer certificate, college leaving certificate, conduct certificate, transfer certificate का शुल्क ऑनलाइन के माध्यम से लिया जाना है। छात्र छात्राओं शुल्क के महाविद्यालय वेबसाइट W W W dot P U P Motihari dot com पर जाकर आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के बाद जो है ना आपको कॉलेज में हार्ड कॉपी जमा करना होगा। हार्ड कॉपी की अगर हम बात करें तो बोला गया है कि इसके हार्ड कॉपी के साथ आपको जो है ना स्नातक तृतीय वर्ष की नामांकन की रसीद हो गया, स्नातक के पंजीयन की छाया प्रति हो गया, तृतीय वर्ष की जो है ना यानी कि लास्ट फाइनल ईयर की आपको प्रवेश पत्र और मार्कशीट दोनों जमा करना होगा। तो चलिए पूरा प्रोसेस हम बताते हैं कि कैसे क्या करना होगा। दोस्तों, CLC के लिए ऑनलाइन भुगतान करने के लिए आपको जो है ना गूगल ओपन करना होगा और गूगल पे आपको सर्च करना होगा PUP Motihari लिख के। जैसे ही आप लोग PUP Motihari लिखेंगे आपके सामने pandit ugam Pandey college Motihari का ऑफिशियल वेबसाइट आएगा। इसके ऊपर आप क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो अगर आप अपने कंप्यूटर में इसको खोले होंगे तो होम, अबाउट, उसके बाद यहाँ पे admission department, TDC part two आ गया, एडमिट कार्ड आ गया, गैलरी आ गया, CLC conduct यहाँ पे अप्रूवल हो गया, लॉगिन हो गया, यानी कि लास्ट से दो पहले लॉगिन और अप्रूवल से पहले CLC conduct होगा। अगर आप मोबाइल में खोल रहे हैं तो आपको यहाँ पे जो है ना होम के जस्ट ऊपर थ्री डॉट दिखेगा। इस थ्री डॉट पे अगर आप क्लिक करेंगे तो आपको जो है ना CLC conduct का ऑप्शन दिखेगा, उस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है ना आपके सामने एक इंस्ट्रक्शन खुलेगा। इस इंस्ट्रक्शन को आप देखेंगे तो बताया जाएगा कि ये CLC लेने के लिए आपको डेढ़ सौ रुपए का एप्लीकेशन फी पे करना होगा। तो आप यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करेंगे तो बोलेगा सर्टिफिकेट अप्लाई फॉर, यानी कि आप CLC conduct करना चाहते हैं या ट्रांसफर कंडक्ट करना चाहते हैं, तो हम CLC लेना चाहते हैं ये लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे नेम बोला जा रहा है तो अप्लीकेंट का नाम, यानी कि जिस जो कैंडिडेट्स पास किया है ना उसका नाम यहाँ पे लिखना है, फिर यहाँ पे उसके पिताजी का नाम लिखना है, फिर यहाँ पे उस कैंडिडेट्स का यहाँ पे मोबाइल नंबर लिखना है। उसके बाद यहाँ पे अगर हम बात करें तो उस कैंडिडेट्स का ईमेल आईडी लिखना है। ये लिखने के बाद जो है ना आपको यहाँ पे उसका कैटेगरी बताना है कि वो किस कैटेगरी से बिलोंग करता है, जैसे कि जनरल हो गया, ईबीसी हो गया, ओबीसी हो गया, एससी एसटी ईडब्ल्यूएस।
जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करता है उस कैटेगरी को यहाँ सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको जेंडर बताना है, फिर यहाँ पे सेशन बताना है कि वो किस सेशन में pandit ugam Pandey college Motihari से ग्रेजुएशन का कोर्स कंप्लीट किया है। मेरा कोर्स जो है वो सेशन 20 से 23 का था, तो हम यहाँ पे 20 से 23 का सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे यूनिवर्सिटी का रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करना होगा, फिर यहाँ पे यूनिवर्सिटी का यहाँ पे थर्ड ईयर का रोल नंबर फिल करना होगा, फिर यहाँ पे स्ट्रीम यानी कि आपने कौन सा कोर्स किया है यहाँ पे, तो हमने जो है ना बीएससी किया है। अब बीएससी में ये बोल रहा है कि आप बीएससी में कौन सा सब्जेक्ट को ऑनर्स किए थे, तो हम मैथमेटिक्स ऑनर्स किए थे, ये यहाँ पे सिलेक्ट कर लिए हैं। ये फिल करने के बाद आपको क्रिएट अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे ही आप क्रिएट अकाउंट के ऊपर क्लिक करेंगे तो बोलेगा यहाँ पे user name and password sent your mobile number successfully, तो आप इसको ओके कर दीजिएगा। अब जैसे ही आप इसको ओके करेंगे तो यहाँ पे आपका यूजर आईडी और पासवर्ड दिखाया जाएगा। ये दोनों को यहाँ से नोट करने के बाद लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे ही आप लॉगिन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे साइन इन का ऑप्शन है, जिसमें आपको अपना यूजर नेम फिल करना है, फिर यहाँ पे पासवर्ड को फिल करना है। तो हम यहाँ से क्या करते हैं कि पासवर्ड को फिल कर लेते हैं और यहाँ पे अपना यूजर आईडी को फिल कर लेते हैं। यूजर नेम और पासवर्ड को फिल करने के बाद लॉगिन के ऊपर क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप लॉगिन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है ना आपका यूजर डैशबोर्ड खुलेगा, जिसमें आपका यहाँ पे welcome और आपका नाम दिखाया जाएगा। ट्रांजैक्शन हिस्ट्री में अभी आपने कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं किया है तो ये यहाँ पे नहीं दिखाया जा रहा है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन है बोलेगा कि registration for CLC conduct certificate और रजिस्ट्रेशन फॉर Transfer Certificate. तो हम यहाँ पे registration for CLC conduct certificate के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारे सामने CLC conduct certificate का फॉर्म आएगा। जैसे कि यहाँ पे बोला जाएगा college admission roll number for TDC part तीन, तो यहाँ पे अपने थर्ड पार्ट का रोल नंबर बताना है। फिर यहाँ पे मार्क ऑब्टेंट यानी कि आपको कितना नंबर प्राप्त हुआ है और टोटल कितने नंबर का आपने एग्जाम दिया है। फिर यहाँ पे परसेंटेज वह खुद ब खुद कैलकुलेट कर लेगा। जैसे मान लीजिए कि मार्क ऑब्टेंट में हम यहाँ पे चार सौ इक्यावन नंबर डाल देते हैं और टोटल मार्क में जो है ना हम यहाँ पे 800 नंबर डालेंगे तो यहाँ पे देखिए परसेंटेज वह खुद ब खुद ले लेगा। डिवीजन यहाँ पे फर्स्ट डिवीजन सेकेंड डिवीजन बताना है, जो भी आप डिवीजन से पास किए हैं। फिर यहाँ पे आपको जो है ना एग्जाम हेल्ड ऑन, आपका एग्जाम कब हुआ था ये बताना है। यहाँ पे मंथ में मतलब महीना बताना है किस महीना में आपका एग्जाम हुआ था, और फिर यहाँ पे ईयर बताना है कि किस ईयर में आपका एग्जाम हुआ था। फिर यहाँ पे आपको अपना परमानेंट एड्रेस फिल करना है, और अगर आपका परमानेंट एड्रेस और कम्युनिकेशन एड्रेस दोनों सेम है तो इस बॉक्स को आप टिक कर देंगे और जो है ना इस दोनों सेम सेम उतर जाएगा। उसके बाद यहाँ पे बोला जा रहा है कि आपको कौन कौन डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है। अगर डॉक्यूमेंट्स की हम बात करें तो आपको जो है ना अपना फोटो अपलोड करना है जो कि सौ के बी से कम का होगा, सिग्नेचर भी सौ के बी से कम का होगा, रजिस्ट्रेशन स्लिप अपलोड करना है, आधार कार्ड का जीरोक्स मतलब आधार कार्ड का फोटो अपलोड करना है, थर्ड पार्ट का मार्कशीट अपलोड करना है, थर्ड पार्ट का यहाँ पे एडमिट कार्ड अपलोड करना है, टीडीसी पार्ट तीन का जो है ना कॉलेज एडमिशन स्लिप अपलोड करना है, उसके बाद एडिशनल मार्कशीट यहाँ पे अपलोड करना है, अगर कोई एक्स्ट्रा मार्कशीट आपके पास है तो, और नहीं है तो कोई बात नहीं। फिर यहाँ पे अपलोड एडिशनल डॉक्यूमेंट्स अगर आपके पास कुछ है तो ये भी अपलोड करेंगे, नहीं तो आप इसको भी खाली छोड़ देंगे। डॉक्यूमेंट्स की अगर हम बात करें तो जिसपे स्टार मार्क लगा हुआ है ना वहीं अपलोड करना है, जिसपे स्टार मार्क नहीं है वो अपलोड नहीं करना है। जैसे कि यहाँ पे नीचे का जो दो डॉक्यूमेंट्स है, अपलोड एडिशनल डॉक्यूमेंट्स वन और अपलोड एडिशनल डॉक्यूमेंट्स दो, ये आपको अपलोड नहीं करना है। जो भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड होगा वो सौ के बी से कम का होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे कि हमने आधार कार्ड हो गया और यहाँ पे पार्ट तीन का यहाँ पे एडमिशन स्लिप हो गया, ये दोनों अपलोड किया है। इस तरह से अगर आपको भी अपलोड करना सीखना है तो आपको क्या करना होगा, गूगल ओपन करना होगा और गूगल पे आपको सर्च करना होगा रिसाइज इमेज लिख के। जैसे ही आप रिसाइज इमेज लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने W W W dot reduce image dot com का एक वेबसाइट आएगा, आप इसके ऊपर क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने रिसाइज इमेज का एक सेक्शन खुलेगा, यहाँ पे आप सिलेक्ट इमेज के ऊपर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद जैसे मान लीजिए कि मुझे फोटो रिसाइज करना है, हम ये फोटो अगर अपलोड करना चाहें तो ये फोटो को हम सिलेक्ट कर लिए, एक सौ सतहत्तर के बी का मेरा फोटो है। हम नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद यहाँ पे हम विड्थ में कोई भी छेड़छाड़ नहीं करेंगे, हाइट में कोई भी छेड़छाड़ नहीं करेंगे, रिसोल्यूशन में कोई भी छेड़छाड़ नहीं करेंगे। फॉर्मेट यहाँ से जेपीजी रहने देंगे, क्वालिटी 90 है, अगर हम 90 पे रिसाइज कर रहे हैं ये 27 के बी का हो रहा है, यानी कि ये केबी मेरा इस तरह से कम हो रहा है। अगर हमको केबी बढ़ाना है, क्वालिटी को यहाँ से सौ करके और तब रिसाइज करना है, ये 107 केबी का हो रहा है, यानी कि ये थोड़ा ज़्यादा हो रहा है। तो हम क्या करेंगे कि यहाँ से क्वालिटी को जो है ना सौ से कट करके अगर हम 99 करके अगर तब रिसाइज कर रहे हैं, ये इकहत्तर केबी का हो रहा है, तो हम डाउनलोड इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे। ये लगभग बहत्तर केबी का मेरा जो है ना इमेज डाउनलोड हो चुका है। हम यहाँ पे अपलोड फोटो के ऊपर क्लिक करेंगे चूज फाइल पे, और फिर यहाँ पे डाउनलोड में आएंगे। डाउनलोड में आने के बाद इस फोटो को हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं। फिर अगर सिग्नेचर की बात करें तो हम यहाँ से क्या करेंगे कि सिग्नेचर अपलोड करने के लिए ऊपर आएंगे और इस फोटो को हम यहाँ से कट करेंगे और कट करने के बाद सिलेक्ट इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे फिर हम अपना सिग्नेचर सेलेक्ट करेंगे। जैसे ये मेरा सिग्नेचर है, हम इसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लिए, ये दो सौ छप्पन के बी का मेरा सिग्नेचर हो गया। क्वालिटी 99 है, अगर हम रिसाइज के ऊपर क्लिक करेंगे ये तिरानवे के बी का हो रहा है। हम डाउनलोड इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे, ये लगभग चौरानवे के बी का मेरा सिग्नेचर डाउनलोड हो गया। हम यहाँ पे अपलोड सिग्नेचर के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम डाउनलोड में आएंगे, ये मेरा सिग्नेचर है, हम इसको यहाँ से सिलेक्ट करेंगे, फोटो और सिग्नेचर मेरा अपलोड हो गया। तो इसी तरीके से आपको जो है ना जो भी यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स मांगा गया है उसको रिसाइज करके अपलोड कर लेना है। बताया हुआ सभी डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने के बाद सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे ही आप सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बोलेगा सक्सेस एप्लीकेशन सक्सेसफुली अपलोडेड। अब यहाँ पे जो है ना आपको payments for CLC conduct certificate है और पेमेंट फॉर सीएलसी, तो हम यहाँ पे payment for CLC and conduct certificate के ऊपर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पेमेंट्स का डिटेल्स आएगा जिसमें बोलेगा कि अमाउंट को सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे अमाउंट जो है वो 250 है, यानी कि 250 है। आपका नाम, आपके पिताजी का नाम, email ID, mobile number, login ID, ये सब आपका रहेगा। और यहाँ पे जो है ना आपका स्ट्रीम कोर्स यानी कि कोर्स का नाम रहेगा, सब्जेक्ट रहेगा, university registration number, university roll number.
सब यहाँ पे रहेगा। बस आपको यहाँ पे प्रोसीड टू पेमेंट्स के ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे ही आप प्रोसीड टू पेमेंट्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने जो है ना क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड का ऑप्शन है। तो हम यहाँ पे भारत क्यूआर के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है ना चौदह रुपया सोलह पैसा का जो है ना आपको एक्स्ट्रा पे करना होता है, जो कि मतलब लगता है अगर आप किसी भी माध्यम से पे करते हैं। तो हम यहाँ पे पे नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही हम पे नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है ना हमारे सामने एक क्यूआर कोड जनरेट होके आया है। इस क्यूआर कोड को हम अपने फोन पे, गूगल पे, पेटीएम यानी कि जिस भी ऐप को हम यूज करते हैं उस ऐप से हमको स्कैन करना है। उस ऐप से स्कैन करने के बाद हमको उस ऐप में अपना यूपीआई पिन दाबना है। यूपीआई पिन दाबने के बाद प्रोसेसिंग होगा और प्रोसेसिंग होने के बाद यहाँ पे लिखेगा पेमेंट सक्सेसफुली, तो आप इसको ओके कर दीजिएगा। आपका यहाँ पे डिटेल्स दिखाएगा और डिटेल्स दिखाने के बाद जो है ना यहाँ पे आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो चुका है। पेमेंट होने के बाद आपको जो है ना व्यू, यहाँ पे व्यू एंड प्रिंट का ऑप्शन है, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका एक फॉर्म टाइप का मतलब टाइप का खुलेगा जिसमें आपका पूरा डिटेल्स रहेगा। नीचे में यहाँ पे जो है ना यहाँ पे आपको प्रिंट का ऑप्शन है, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिएगा। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद इसका पीडीएफ अपने पास इसको सेव रख लेना है ताकि जब आप अपने कॉलेज जाएं तो इसको जमा कराएं। यहाँ पे बोला गया है कि शुल्क जमा करने के बाद महाविद्यालय में हार्ड कॉपी जमा करने पर ही आवेदन मान्य होगा। इस आवेदन के साथ डॉक्यूमेंट्स कागजात जमा करने की सूची जैसे कि एडमिट कार्ड यानी कि आपको प्रवेश पत्र, मार्कशीट, एडमिशन यानी कि नामांकन का रसीद और कॉलेज आईडी कार्ड या आधार कार्ड में से किसी एक का जीरोक्स लगा के आपको जमा करना है। तो इस तरीके से आज के इस वीडियो में हमने जाना कि पंडित उगम पांडे कॉलेज से अगर आपने ग्रेजुएशन का कोर्स कंप्लीट किया है तो आपको जो है ना CLC Conduct Certificate लेने के लिए ऑनलाइन आवेदन कैसे देना है। अगर मेरी दी हुई जानकारी आपको पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए एंड ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मैं आपसे विदा लेना चाहूंगा। तब तक आप लोग देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल FORM FILLUP KI KNOWLEDGE। जय हिंद, जय भारत।